Welcome to EG Exam Guru. आज की इस क्लास के अंदर हम बात करेंगे Research Ethics की। जब हम Research Ethics की बात करते हैं तो दो चीजें बहुत कॉमन हैं। हमें सबसे पहले इसको समझना चाहिए कि what is Ethics और what is Research Ethics। जब हम Ethics की बात करते हैं, बहुत ही कॉमन अगर इसकी हम भाषा में समझें कि Ethics का मतलब आप इसको आसान शब्दों में ऐसे समझ सकते हैं कि ऐसे, ऐसे रूल या ऐसे सेट ऑफ रूल जो दूसरों को नुकसान ना पहुँचाने के उद्देश्य से बनाए जाते हैं। ये कोई कानून नहीं होता है, लेकिन ये कुछ ऐसे नियम होते हैं जो इस बात को ध्यान में रख के किए जाते हैं ताकि इस किसी दूसरे को, कोई व्यक्ति को या सोसाइटी को किसी तरह का नुकसान ना पहुँचे। और जब हम Research की बात करते हैं तो Research जब भी कंडक्ट किया जाता है, बेसिकली Research जो है वो सोसाइटी के डेवलपमेंट के लिए, उसको बेनिफिट बेनिफिट पहुँचाने के लिए किया जाता है, ना कि उसको नुकसान पहुँचाने के लिए। और आपके अगर Research से किसी को नुकसान पहुँच रहा है तो उस, इसका मतलब है कि वो एथिकली वो Research जो है वो रॉन्ग है। अब इसको दूसरे आसान शब्दों में और समझें कि जैसे Research के अंदर बहुत सारे पार्टिसिपेंट शामिल, Research में पार्टिसिपेंट को शामिल किया जाता है। अब आपके Research से, आपके Research में शामिल होने से अगर उसको नुकसान पहुँच रहा है, वो नुकसान किसी भी तरीके का हो सकता है, हो सकता है मेंटली हो सकता है, हो सकता है उसको सोसाइटी से में किसी तरह की प्रॉब्लम हो सकती है, या उसकी जो व्यक्तिगत जो आ, उसके ज़रूरतें हैं, या फिर आप ये कह सकते हैं कि उनकी अपनी आइडेंटिटी है, उसको नुकसान पहुँच रहा है, पहुँच रहा है, उसकी डिग्निटी को नुकसान पहुँच रहा है, तो वो उसके लिए तो नुकसानदायक है, तो Research में शामिल होना उसके लिए नुकसानदायक हो जाएगा। तो बेसिकली जब हम Research Ethics की बात करते हैं तो Research Ethics क्या है? सेट ऑफ रूल्स, या आप इसको कह सकते हैं सेट ऑफ एथिकल गाइडलाइन। वो क्या करता है आपको set of ethical guideline that guide us on how scientific research should be conducted और डिसेमिनेटेड। किस तरीके से एक सेट ऑफ एथिकल गाइडलाइन, नैतिक uh, जो है नैतिक दिशा निर्देशों का वह समूह जो हमें क्या करता है, वो हमें मार्गदर्शन करता है कि किस प्रकार से वैज्ञानिक अनुसंधान किया जाना चाहिए और उसका प्रसार कैसे किया जाना चाहिए। बेसिकली ये क्या करता है, हमारे अपने और दूसरों के व्यवहारों की हमारी अपेक्षाओं को नियंत्रित करता है। Research Ethics बेसिकली क्या है? Research Ethics govern the standard of conducted for scientific research. It is the guideline for responsibly conducting the research. Basically ये प्रमोट uh, करता है रिस्पॉन्सिबिलिटी कंडक्टेड द Research को, Research को रिस्पॉन्सिबली कंडक्ट करने के लिए ये आपको क्या करता है, प्रमोट करता है। इसके लिए डिफरेंट जो ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं जहाँ Research की जाती है, जो Research ऑर्गेनाइजेशंस या होती हैं, वहाँ उनके पास अपनी रिव्यू कमेटी होती है या फिर रिव्यू बोर्ड होते हैं। इसका काम Research को देखना है कि Research से कोई ऐसी रिव्यू करके कि Research से किसी को नुकसान तो नहीं पहुँच रहा है।
Research Ethics के कुछ अपने ऑब्जेक्टिव हैं। Research Ethics की जब हम बात करते हैं, इसके अपने ऑब्जेक्टिव हैं। अगर हम सबसे मेजर तौर पे देखें तो इनको तीन ऑब्जेक्टिव के तौर पे अब देखा जा सकता है। फर्स्ट ऑब्जेक्टिव को अगर देखें, टू गाइड और protect human participant their dignity, right and welfare, जिसकी बात मैं अभी कर रहा था कि इसका जो मेन ऑब्जेक्टिव है वो क्या है, वो ह्यूमन पार्टिसिपेंट्स और उनकी डिग्निटी, उनके राइट्स और उनके वेलफेयर की क्या करना है, प्रोटेक्शन करना, प्रोटेक्ट करना है, उनकी रक्षा करना है, मानव कल्याण की रक्षा, उनके गरिमा की, उनके अधिकारों या प्रतिभागियों के कल्याण की, गरिमा की रक्षा करना है। वहीं अगर हम दूसरे ऑब्जेक्टिव की बात करें तो इसका जो इसको इस बात को निर्धारित करना है कि इससे कोई व्यक्ति, व्यक्ति के समूहों के कल्याण में सहायता प्रदान किया जाए, इससे उनको सहायता मिले, व्यक्ति, समूहों या सभ्यताओं के कल्याण में, यानी जो ग्रुप ऑफ पीपल है उन, उनके कल्याण में ये हेल्पफुल हो, ना कि उनको नुकसान पहुंचाए। तीसरे की बात करें, to inspect particular research event और scheme for their ethical reliability, considering issue such as the controlling risk, protection of privacy and the progression of informed concern. बहुत ज्यादा हम uh, जब भी हम Ethics की बात करेंगे, Ethics में सबसे ज्यादा इन्फॉर्म कंसर्न वाला जो पार्ट है अक्सर आपको जगह-जगह सुनने को मिलेगा, यानी कि इसमें नियंत्रण जोखिम है या गोपनीयता की सुरक्षा है या सूचित सहमति की प्रगति जैसे मुद्दों पर विचार करते हुए उनकी नैतिक विश्वसनीयता के लिए विशेष अनुसंधान घटनाओं और योजनाओं का निरीक्षण करना भी है। यानी कि लोग उसके जो व्यक्ति है, जो पार्टिसिपेंट है, उससे हम क्या करें, इन्फॉर्म कंसर्न करें, उनकी प्रोटेक्शन ऑफ प्राइवेसी, उनकी प्राइवेसी को प्रोटेक्ट करें, उनके लिए जो रिस्क है उसको कंट्रोल करें और उसके बाद हम किसी भी Research को करें। तो ये Research Ethics के बहुत इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव्स, मेजर ऑब्जेक्टिव में से आते हैं। अगर आप देखेंगे यहाँ पे बहुत सारे आप देखेंगे सर्कल्स हैं, इन सर्कल के अंदर प्रिंसिपल्स ऑफ Research Ethics बहुत सारे प्रिंसिपल्स हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देखेंगे बहुत सारे प्रिंसिपल्स हैं, हम एक एक करके बात करेंगे, जैसे इंटीग्रिटी है, रिस्पेक्ट है, रूल्स है, रेगुलेशन है, जस्टिस है, डिग्निटी है, कॉन्फिडेंटली है, कॉम्पिटेंस है, मोरल प्रिंसिपल्स है, एथिकल पार्टिसिपेशन है, वैल्यू है और प्राइवेसी और ऑनेस्टी, बहुत सारे इसमें प्रिंसिपल्स हैं। अब इनको आप देखेंगे, इन सभी को अगर आप देखेंगे ध्यान से, इनकी हम डिटेल में भी बात करेंगे अगली स्लाइड में, तो आप देखेंगे ये सब कहीं ना कहीं जो है वो आपके लोगों की जो डिग्निटी है, उसकी वैल्यू है, उसकी प्राइवेसी है, उसको बचाने के लिए ही की बात करते हैं। जैसे रिस्पेक्ट है, जो आपके रिस्पोंडेंट है उसकी रिस्पेक्ट करना, ऐसा नहीं कि आपने रिस्पोंडेंट है आप जा रहे हैं कह रहे भाई हमें तो इंफॉर्मेशन चाहिए दो, उससे कंसर्न ले, देना चाहता है नहीं देना चाहता, और देना भी चाहता है तो उसको उसको ये राइट्स होने चाहिए कि बीच में कभी भी, ये हम आगे पढ़ेंगे, बीच में कभी भी वो जो है वो विड्रॉ कर सकता है, पार्टिसिपेंट जो है वो पार्टिसिपेशन विड्रॉ कर सकता है, उसके पास इतनी जो है अथॉरिटी हो, आप उसको इतनी पावर दे या ये कैपेसि-, ये कैपेसिटी हो उसके पास, ऐसा नहीं कि जबरदस्ती आप नहीं उसको, तो उसके जो, उसके जो और उसके जो विचार हैं, ऐसा नहीं आप सहमत नहीं है तो उस विचारों को आप तब भी आपको उसको इंपॉर्टेंस देनी है। रूल्स हैं, रेगुलेशन है, जस्टिस है, इनका भी ध्यान रखना है, डिग्निटी है उसकी, आपकी वजह से उसको कोई डिग्नि उसको नुकसान ना पहुंचे। हम इन सब की वन बाय वन बात करते हैं। सबसे पहला है ईमानदारी, ऑनेस्टी। इसमें अगर देखेंगे तो इसमें ये आप बेसिकली तीनों ही देख सकते हैं एक साथ में, ऑनेस्टी, इंटीग्रिटी एंड ऑब्जेक्टिविटी, ये तीनों आपस में रिलेट करता हुआ है कि Research सबसे पहले हम अक्सर पढ़ते हैं Research क्या होना चाहिए, ऑब्जेक्टिविटी, Research में ऑब्जेक्टिविटी होना चाहिए, मतलब बायसनेस नहीं होनी चाहिए। आप जो भी उसमें आप कर रहे हो Research, उसके अंदर आपको बायसनेस के को अवॉइड करना चाहिए। Biasness in experimental design, data analysis, data interpretation, peer review and other aspects of research. कहाँ कहाँ पे हो सकती है ज्यादातर बायसनेस जो है रिसर्चर कहाँ पे इन पार्ट में करता है, जब वो प्रयोगात्मक डिजाइन, डेटा विश्लेषण या डेटा व्याख्यान या सहकर्मी समीक्षा, पीयर रिव्यू और अनुसंधान के अन्य पहलुओं में पूर्वाग्रह से बचना होता है। और यहाँ यहाँ पे चांसेस ज्यादा रहते हैं। कई बार आपके सवाल इसी तरीके से पूछ लिए जाते हैं कि आ, किस Research के किस हिस्से में अब आ, जो है वो बायस होने का खतरा ज्यादा रहता है या बायस किस हिस्से में बायसनेस कम होती है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि हम बायस कहाँ हो सकते हैं जब हम किसी डाटा को एनालिसिस करते हैं, जब हम डाटा को आ, क्या करते हैं उसको इंटरप्रेट करते हैं तो या हम डाटा को सिलेक्ट करते हैं, तो ऐसी जगहों पे बायसनेस के खतरे ज्यादा होते हैं। तो हमें क्या करना चाहिए, हमारे Research को निष्पक्ष रहना चाहिए या ऑब्जेक्टिविटी रहना है, ये भी आपस में रिलेट करता हुआ। नेक्स्ट है इंटीग्रिटी को देखें, अखंडता की बात करें, अखंडता और ईमानदारी दोनों को आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे क्या है कि इंश्योरिंग ऑनेस्टी और सिंसियरिटी, जो इसमें आपको जो ईमानदारी है उसको इंश्योर करना चाहिए, फुलफिल अग्रीमेंट एंड प्रॉमिस। आपको क्या करना चाहिए कि आपकी जो ईमानदारी है और सच्चाई है उसको सुनिश्चित करना है। ऐसा नहीं है कि आप झूठी कहानी, झूठे वादे, झूठी बातें बनाएं और इस तरीके से आप Research को करें। Research में बिल्कुल भी इस तरह की चीजों के लिए जगह नहीं होती। ऑनेस्टी की बात ये यहाँ पे भी आप इसी से जोड़ सकते हैं कि यहाँ पे क्या है कि लाभार्थी और उत्तरदाताओं के साथ आपको ईमानदार होना चाहिए, यानी आप जो Research कर रहे हैं तो उसमें आप बायस ना हो। यहाँ पे भी वही बात आ जाएगी, बायसनेस की बात आ जाएगी। साथ के साथ आप किसी को भी आप ऐसे किसी कार्य प्रणाली का इस्तेमाल ना करें जिससे कि आप Research के अंदर बायस्ड हो जाएँ या फिर आप फॉल्स इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराएँ या आप झूठ बोलकर पार्टिसिपेंट को इसमें शामिल कराएँ। ये भी इसी की बात है कि वहाँ पे आप झूठ बोलकर शोध शोध के निष्कर्षों और कार्य प्रणाली के बारे में ईमानदार होना चाहिए, उसमें ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए, अन्य प्रत्यक्ष व अप्रत्यक्ष हितधारकों के साथ ईमानदार होना चाहिए। यानी जो जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं Research से रिलेटेड, वो डायरेक्ट हो या इनडायरेक्ट हो, उनके साथ भी ईमानदार होना चाहिए। इन्फॉर्म कंसर्न, मैं इसी की बात कर रहा था कि बहुत ज्यादा इससे सवाल भी बहुत ज्यादा आते हैं। इन्फॉर्म कंसर्न का मतलब है कि जब आप किसी को इसमें शामिल कर रहे हैं, कोई व्यक्ति है उसको शामिल कर रहे हैं अपने Research में, अपने शोध में, तो उससे पहले जो है आप सहमति जरूर लें कि वो इसमें शामिल होना चाहता है या नहीं शामिल होना है। सूचित सहमति जो है उसके लिए बहुत अनिवार्य है, इंपॉर्टेंट है। और सूचित सहमति अनुसंधान में भाग लेने के लिए व्यक्ति के स्वायत्त अधिकार से संबंधित है, मतलब उसके पास ये राइट्स होने, ऑटोनोमस, उसके पास rights of the individual to participate in the research. प्रतिभागी को अनुसंधान के उद्देश्य से उसकी भूमिका और उसके लाभ हानि आदि के बारे में सूचित करना, यानी ये भी जरूरी है कि आप उसको डिटेल में बता दें प्रतिभागी को कि आप क्या-क्या कर रहे हैं, आपके Research का क्या उद्देश्य है, उसमें उसकी क्या भूमिका होगी, उससे क्या लाभ और हानि हो सकता है, ये सारी चीजें उसको क्या है, जो रिसर्चर है उसको जरूर बता दें। रिस्पेक्ट द पर्सन और रिस्पोंडेंट, जिसकी बात अभी हम ऊपर कर रहे थे कि प्रति प्रतिवादी का सम्मान, जो व्यक्ति है जो रिस्पोंडेंट है उसका सम्मान, उसकी स्वायत्तता का इसमें जिसके लिए आवश्यक है कि लोग अपने व्यक्तिगत लक्ष्यों के बारे में विचार विमर्श करने में सक्षम है, उसके साथ आत्मनिर्णय की उनकी क्षमता का सम्मान किया जाना चाहिए। ऐसा नहीं हो कि मतलब सामने वाला जो अपनी बातें कह रहा है आप उसमें आ, उसको रिजेक्ट कर दे कि नहीं आप गलत कह रहे हो, आप ऐसे नहीं ऐसे बोलो, आप उस पर प्रेशराइज भी नहीं कर सकते, वो जो कह रहा है आपको उसको एक्सेप्ट करना होगा। और उसको ये नहीं लगना चाहिए कि उसके साथ जो है उसको सुरक्षा भी प्रदान की जाए, यानी उसको ऐसा ना लगे कि वो आपको बोलकर असुरक्षित महसूस कर रहा है। The right to withdraw, basically any time, किसी भी टाइम जो रिस्पोंडेंट है वो उसके पास ये राइट्स होने चाहिए कि वो, uh, वो अपने आप को uh, अपने आपके Research से विड्रॉ कर सकता है any point of the research, कहीं किसी भी हिस्से में वो विड्रॉ कर सकता है। When respondent decided uh, on to withdraw from the research, they should not be stressed or forced in any manner. किसी भी तरीके से उस पर फोर्स नहीं होना चाहिए। अगर वो डिसाइड कर रहा है, वो विड्रॉ करना चाहता है, तो आप उसको विड्रॉ करने के राइट्स प्रोवाइड कराएँ। तो ये पाँच तरीके थे। इसके अलावा भी अगर हम Ethics की बात करें, कुछ और इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो Research एंड पब्लिकेशन Ethics से रिलेटेड है, हम उनकी चर्चा कर लेते हैं, ठीक है, क्योंकि इसमें कुछ ऐसे हैं जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। No, no permission for data information और यूजेस।
बिना परमिशन के आप किसी भी का डाटा आप यूज़ ना करें। कॉपीराइट का ध्यान रखें, जो भी कंटेंट अगर कॉपीराइट है तो उसको बिना परमिशन के, उनसे बिना इजाज़त लिए, बिना कंसर्न के किसी भी तरह के इंफॉर्मेशन को यूज़ ना करें। इमेज मैनिपुलेशन से बचना चाहिए, किसी भी तरह को इमेज को मैनिपुलेट ना करें, डाटा फैब्रिकेशन ना करें। डाटा फैब्रिकेशन का मतलब है कि कोई भी डाटा के अंदर आप उसमें छेड़छाड़ ना करें, अपनी ज़रूरत के हिसाब से या अपने आप जो फाइंडिंग चाहते हैं उसके अकॉर्डिंग आप डाटा में अगर ये भी एक तरीके से डाटा मैनिपुलेशन हुआ कि आप डाटा में फैब्रिकेट कर रहे हैं, उसमें चेंजेस कर रहे हैं और उसके अकॉर्डिंग आप डाटा को फैब्रिकेशन ना करें। प्लेजरिज्म से आपको बचना चाहिए, डाटा क्लासिफिकेशन इससे बचना चाहिए। ऑथरशिप इशू, ऑथरशिप इशू क्या होता है कि आप देखेंगे Research के अंदर आपको कई बार जो रिसर्चर एक Research पेपर में कई लोग लिखते हैं, ठीक है, ऑथर वन है, ऑथर टू है, ऑथर थ्री है, मान लिया किसी Research पेपर में, तो जिसने जितनी मेहनत की है उसको उसी सीक्वेंस में उसको वैल्यू दें। तो ऑथरशिप इशू से बचना चाहिए। ऐसा ना करें कि आपने आपने कम मेहनत की है और लेकिन आप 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 जो है वो आ, सबसे मेन जो है रिसर्चर कहलाएं या फिर ठीक है आप मेन ऑथर में चले जाएं और जिसने सबसे ज़्यादा मेहनत की है उसको आप सबसे लास्ट में डाल दें, तो इससे बचना चाहिए। ऑथरशिप इशू के बारे में इस पे Research एंड पब्लिकेशन Ethics पे हम और भी डिटेल में बात करेंगे कि इसकी कौन सी संस्था है, वो किस तरह की गाइडलाइन उसने बनाई है। कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट, इस पे ध्यान दीजिए कि इसमें कॉन्फ्लिक्ट नहीं होना चाहिए। No disclosure of safety producer, safety से रिलेटेड किसी भी तरह की चीजों में आपको बचना होगा। सबमिशन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसके बारे में आपको पढ़ना चाहिए। बेसिकली Research में माना जाता है कि आपने एक Research पेपर लिखा है और आपने किसी एक पब्लिकेशन को पब्लिश के लिए दिया है, पब्लिकेशन को पब्लिश के लिए दिया है, तो जब तक उसके पास रिव्यू के लिए है, यानी वो एक्सेप्ट या रिजेक्ट ना कर दे, आप किसी दूसरे को ना दे एक साथ, एक साथ पब्लिकेशन के लिए किसी भी दो ऑर्गेनाइजेशन को ना दे, ये बिल्कुल इसको अवॉइड करना चाहिए, ये अनएथिकल माना जाता है। डुप्लीकेट सबमिशन, डुप्लीकेट सबमिशन में जो है आपका जो एक किसी और की मेहनत के Research पेपर को किसी और ने मेहनत की है और उसको उठा के आप अपने नाम से पब्लिश करा रहे हैं तो वो भी नहीं होना चाहिए। सलामी स्लाइसिंग बेसिकली ये भी अनएथिकल माना जाता है, लेकिन पूरी तरीके से नहीं माना जाता। सलामी स्लाइसिंग का मतलब है कि आपने डाटा कलेक्ट किया और एक ब्रॉड लेवल पे आपने बहुत सारा डाटा कलेक्ट कर लिया और उसको अलग अलग स्लाइस करके उसको अलग अलग पब्लिकेशन में आपने अलग अलग प्रिंट करवा लिया, यानी आपने एक बार डाटा कलेक्ट किया, आपने एक Research के पर्पज से और उसके बहुत सारे टुकड़े किए और अलग अलग आपने उसे दो तीन Research पेपर निकाल के और पब्लिश करा लिए, तो इसको भी कहीं ना कहीं उसको ये माना जाता है कि ये जो ये जो प्रैक्टिस है ये गलत प्रैक्टिस है, ये रॉन्ग, एथिकली रॉन्ग प्रैक्टिस है, ये पनिशेबल नहीं है। फॉल्सिफिकेशन यानी manipulating research data with intention of give, of given a false impression. Basically गलत uh, uh, गलत धारणा देने के इरादे से, गलत धारणा देने के इरादे से शोध में हेरफेर करना, ये क्या कहलाता है? Data manipulation, data falsification.